बच्चों, हम हमारे चारों तरफ विभिन्न प्रकार के जीव जंतु, पेड़ पौधों को देखते हैं और ये जितने भी जीवधारी हैं इनको भौतिक कारक घेरे हुए हैं। भौतिक कारक मतलब यहाँ पर देख सकते हैं आप विभिन्न प्रकार की चट्टानें हैं, मृदा है, पानी है और अगर हम वायुमंडल की बात करें तो वायुमंडल में विभिन्न प्रकार की गैसें हैं, hydrogen, nitrogen, oxygen, carbon dioxide. तो कहीं ना कहीं ये जितने भी जीवधारी है, चाहे वनस्पति हो, जीव जंतु हो, ये भौतिक कारकों पर निर्भर रहते हैं अपने जीवन के लिए। और जब ये जीवधारी इस वातावरण में अपने आप को ढाल लेते हैं तो उनकी आबादी धीरे-धीरे बढ़ने लगती है और जो जीवधारी इस वातावरण में अपने आप को नहीं ढाल पाते उनकी आबादी घट जाती है। तो हम कह सकते हैं कि इन जीवधारियों को चारों तरफ से, चारों ओर से एक आवरण घेरे हुए हैं, इसी को हम कहते हैं पर्यावरण। तो पर्यावरण जो शब्द है ये दो शब्दों से मिलकर बना है, परिधन आवरण। परि का अर्थ होता है चारों ओर और आवरण का अर्थ होता है घेरे हुए। तो बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है हमारा पर्यावरण और हमारा पर्यावरण में हम पढ़ने वाले हैं पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह। तो अभी हम बात कर रहे हैं कि जीवधारियों का जो संबंध है ये भौतिक कारकों से होता है। तो बच्चों, जैविक घटक और अजैविक घटक, इनके बीच में किस प्रकार का अंतर संबंध है, इसे समझने के लिए हम एक क्रियाकलाप करेंगे। ये क्रियाकलाप करने के लिए आपको एक जगह का चुनाव करना होगा जो आपके घर के आसपास बगीचा होगा, तो वहाँ पर जाके आप एक मीटर लंबे और एक मीटर चौड़े हिस्से को चिन्हांकित कर लेंगे। जिस हिस्से को आपने चिन्हांकित किया है उसी हिस्से के अंदर में आपको वहाँ पर उपस्थित जैविक और अजैविक घटक को ढूंढना है। अब जैविक घटक कौन से होंगे? हो सकता है वहाँ पर विभिन्न प्रकार के कीड़े मकोड़े आपको दिखाई दे रहे होंगे, कुछ छोटे बड़े पेड़ पौधे आपको दिखाई दे रहे होंगे, तो ये हो गए जैविक घटक। वहाँ पर क्या किसी प्रकार के अजैविक घटक भी उपस्थित है? अजैविक घटक जैसे कि हो सकता है वहाँ पर मिट्टी हो, उस एरिया में थोड़ा बहुत पानी भी हो सकता है, हवा तो होगी ही। तो इस प्रकार के अजैविक घटक को भी आपको नोट करना है। अब चिन्हांकित की गई जगह में कितने प्रकार के कीड़े मकोड़े दिखाई दे रहे हैं उनको भी नोट करना है। जैसे मान लीजिए आपको चींटियां दिख रही है तो आपको कितनी चींटियां वहां पर दिखाई दे रही है उनकी संख्या को गिनना है। अब जब संख्या आप गिनेंगे तो ये बात ध्यान रखनी कि एक ही चींटी को बार-बार न गिने, कोशिश करें कि जितनी चींटियां वहां पर उपस्थित है उनकी सही सही संख्या आप ज्ञात कर सकें। उसके बाद चींटियों के अलावा वहाँ पर कितने प्रकार के कीड़े मकोड़े दिख रहे हैं उनको भी आपको गिनना है और अपनी कॉपी में नोट करना है। ये आपको करना है पाँच दिनों तक। पाँच दिनों तक आपको इसका अवलोकन करते रहना है और आपको देखना है कि क्या जितने जीव हमने पहले दिन में देखे, क्या उनमें कोई परिवर्तन हुआ, क्या वही वही जीव वहाँ पर उपस्थित है कि कोई नए जीव भी वहाँ पर आ गए हैं। इसके बाद कुछ प्रश्नों के उत्तर ढूँढने का भी हमें प्रयास करना है, जैसे कि चिन्हांकित की गई जगह पर क्या आपको किसी प्रकार का खाद्य जाल या खाद्य श्रृंखला नजर आई? तो आप देखेंगे कि वहाँ पर आपको खाद्य श्रृंखला नजर आएगी, क्योंकि हर जीव अपने भोजन के लिए वहाँ पर दूसरे जीव पर निर्भर है और इसीलिए हमको अलग-अलग प्रकार के जीव उस जगह पर दिखाई देते हैं। उसके बाद आप कोशिश करेंगे देखने की क्या पूरे बगीचे में किसी प्रकार का खाद्य जाल या खाद्य श्रृंखला नजर आ रही है, या आपको उस इलाके में ये देखना है कि कितने प्रकार के जैविक और अजैविक घटक उपस्थित है, इसे भी आपको नोट करना है। और सुबह से शाम तक में जैविक और अजैविक घटक के बीच में क्या कोई अंतर है, इन प्रश्नों के उत्तर आपको ढूंढना है। उसके बाद आप जितने भी जीवों की संख्या को काउंट करेंगे, उन संख्या को प्रतिदिन के हिसाब से उनका एक औसत निकालना है। जैसे मान लिया जाए आपने कुल चींटियों की संख्या 50 ज्ञात की, तो प्रतिदिन के हिसाब से चींटियों की संख्या कितनी हो जाएगी, 10। इस हिसाब से आपको सभी जीवों की संख्या को नोट करना है। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर हमें विभिन्न प्रकार के जीव दिखाई दे रहे हैं, बहुत सारे अजैविक कारक भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब है कि ये एक दूसरे से संबंधित है, ये एक दूसरे पर निर्भर है। हम कह सकते हैं कि ये जो जीव है ये जैविक अजैविक कारकों पर निर्भर है, क्योंकि उन्हें अपने भोजन के लिए, अपनी सुरक्षा के लिए इन जगहों, इन चीज़ों की आवश्यकता होती है, इसलिए ये दूसरे जीवों पर निर्भर होते हैं। अब हमको देखना है कि अनुमान लगाना है क्या इन जीवों के लिए वहाँ पर पर्याप्त संसाधन है, क्या ये जीव वहाँ पर रहेंगे तो जीवित रह पाएंगे, ये भी हमें अनुमान लगाना है। तो बच्चों, किसी भी पर्यावरण में ये जो छोटे बड़े जीव होते हैं या पेड़ पौधे होते हैं, ये कुछ मूलभूत आधारभूत आवश्यकताओं के लिए एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। जैसे कि भोजन के लिए, सुरक्षा के लिए, प्रजनन के लिए ये एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं, वहाँ पर जीवन यापन करते हैं और अपनी आबादी को बढ़ाते हैं। तो अभी हमने देखा कि किस प्रकार से ये जो जैविक कारक है अजैविक कारकों, कारकों पर निर्भर है। ठीक है, अब पर्यावरण और जीवों के बीच ये जो निर्भरता है ये दो आधारों पर हम इसका अध्ययन कर सकते हैं। एक तो सजीव घटकों के बीच की निर्भरता जैसे मैं बोल रही हूँ कि जैविक घटक जैविक घटक मतलब सजीव घटक। तो सजीव घटक जितने भी हैं मतलब एक जीव जो है वो दूसरे जीव पर निर्भर है, इनके बीच में एक निर्भरता है। तो निर्भरता का अध्ययन हम कैसे कर सकते हैं? कैसे हम बता सकते हैं कि एक जीव दूसरे जीव पर निर्भर है? जब आपने देखे होंगे, खाद्य जाल आप देखेंगे, खाद्य श्रृंखला देखेंगे, या जीवों का पारिस्थितिक पिरामिड जब आप देखेंगे, हम आगे पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको ये क्लियर हो जाएगा कि कैसे सजीव घटक जो है एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। दूसरा जो होता है कि सजीव घटक निर्जीव घटकों के बीच में भी एक अंतर संबंध होता है, सजीव निर्जीव पर निर्भर होता है। अब इसका अनुमान हम इसका अध्ययन कैसे कर सकते हैं? जब हम पदार्थों के चक्रों का अध्ययन करेंगे तब हम इसका अध्ययन करेंगे। अब हम जानेंगे बच्चों कि जैविक और अजैविक घटक के मिलने से एक तंत्र का निर्माण होता है, जिसे हम कहते हैं पारितंत्र या पारिस्थितिक तंत्र। सबसे पहले हम पारितंत्र या पारिस्थितिक तंत्र की परिभाषा को देख लेते हैं। तो बच्चों, पारिस्थितिक तंत्र या जिसे हम पारितंत्र भी कहते हैं, इंग्लिश में हम इसे ECOSYSTEM कहते हैं। ये पारिस्थितिक तंत्र से क्या अभिप्राय है, ये प्रश्न दो नंबर के लिए आपको परीक्षा में पूछा जाता है और इसके आपको परिभाषा देनी होती है और उदाहरण भी लिखना होता है। तो पारिस्थितिक तंत्र वातावरण के सभी जैविक और अजैविक घटकों के अंतर संबंध से बनी हुई एक व्यवस्था है। इसी को हम पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं या पारितंत्र कहते हैं। पारिस्थितिक तंत्र की परिभाषा जब आप लिखेंगे तो दो घटकों को आपको लिखना जरूरी होगा, एक जैविक घटक और अजैविक घटक, क्योंकि इन दोनों के मिलने से ही ये पारितंत्र बनता है। अब जैसे उदाहरण देखेंगे, तालाब, गुफा, जंगल, ये सभी क्या है? ये पारिस्थितिक तंत्र है। खेत, ये भी एक पारिस्थितिक तंत्र है। मरुस्थल भी एक पारिस्थितिक तंत्र है, क्योंकि ये जो पारिस्थितिक तंत्र बना है यहाँ पर जैविक और अजैविक घटक दोनों उपस्थित है, इसीलिए हम इसे पारिस्थितिक तंत्र या पारितंत्र कहते हैं। तो सबसे पहले इस शब्द का उपयोग एक वैज्ञानिक ए जी टेंसले ने 1935 में किया था। तो ये भी प्रश्न आता है कि सबसे पहले इस शब्द का प्रयोग किसने किया था, तो आपको यहाँ पर लिखना होगा कि ए जी टेंसले नामक वैज्ञानिक ने इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था। उन्होंने ये बोला था कि पर्यावरण का अध्ययन हम सभी जैविक और अजैविक घटकों के बीच में जो अंतर संबंध होता है और इनके द्वारा एक व्यवस्था बनती है, और इसी का अध्ययन जब हम करते हैं इसी को हम पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। अब ये जो व्यवस्था हम की बात हम कर रहे हैं, ये व्यवस्था इस प्रकार से संचालित होती है, प्राकृतिक तरीके से संचालित होती है, मतलब ये अपने आप हो रही है।
और इनमें समय के साथ साथ बदलाव भी आता है। ऐसा नहीं कि कोई भी पारिस्थितिक तंत्र जैसा है वैसा ही रहेगा, नहीं, समय के साथ साथ इसमें इनमें काफ़ी बदलाव आते हैं। अब प्रश्न यह है कि बदलाव क्यों हो रहे हैं? बदलाव इसलिए हो रहे हैं क्योंकि प्राकृतिक आपदाएं हो रही है, कुछ ऐसी परिघटनाएं हो रही है जिनके कारण वातावरण बदल रहा है। तो वातावरण बदलेगा तो पारिस्थितिक तंत्र जहाँ पर जैविक और अजैविक घटक रह रहे हैं उनमें भी काफ़ी बदलाव होगा। तो इस वजह से एक जैसा नहीं होती ये व्यवस्था, ये बदलती रहती है। दूसरा, मानवीय क्रियाकलाप के कारण भी पारिस्थितिक तंत्र में बदलाव होते रहते हैं। तो मानवीय क्रियाकलाप, मान लीजिए कोई जंगल को अगर मनुष्य काट रहा है तो वहाँ पर उस जंगल पर रहने वाले जीव जंतुओं पर भी इसका असर होगा, वहाँ पर अजैविक जैविक कारक प्रभावित होंगे। इसलिए ये जो व्यवस्था बनी हुई है ये एक जैसी नहीं रहती है, इनमें समय के साथ साथ परिवर्तन होते रहते हैं और इसी को हम कहते हैं पारिस्थितिक तंत्र या पारितंत्र। तो अब हम बात करेंगे कि पारिस्थितिक तंत्र का अध्ययन हम कहाँ पर कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। तो पारिस्थितिक तंत्र का अध्ययन करने के लिए आप कोई भी एक उदाहरण ले सकते हैं, जैसे कि बगीचा है, खेत है, तालाब है, गुफा है। इसका जब आप अध्ययन करेंगे तो यहाँ पर आपको दोनों घटकों को ध्यान में रखना है कि जैविक और अजैविक घटक। जैसे मान लीजिए हम एक उदाहरण ले रहे हैं, गुफा का उदाहरण ले रहे हैं, क्या यहाँ पर भी किसी प्रकार का पारिस्थितिक तंत्र है? तो हम बोलेंगे हाँ है। कैसे? तो आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा है प्राकृतिक आवास में कानी मछली के बारे में। ये कानी मछली जो कि कुटुमसर गुफा में अनुकूलित हो गई, वहाँ पर रहने लगी, जीवन यापन करने लगी और वहीं की हो गई। तो ये कानी मछली वहाँ कैसे रहने लगी? वहाँ पर कोई अजैविक कारक होंगे, जैसे वहाँ पर पानी उपस्थित था, कानी मछली को जीवित रहने के लिए छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े भी थे, शायद उसको खाने लगी और वहाँ पर वो जीवन यापन करने लगी। तो इस गुफा के अंदर में जैविक कारक भी मिले और अजैविक कारक भी मिले और इन दोनों के संबंध से ही एक व्यवस्था बनी जिसे हम पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। तो वो गुफा के अंदर जब वो रहने लगी, अब कानी मछली क्यों कह, कहते हैं हम इनको, क्योंकि हमने लास्ट ईयर पढ़ा है कि प्रकाश वहाँ पर उपस्थित नहीं था और ये इस प्रकार से अनुकूलित हो गई कि बिना प्रकाश के वो जीवन यापन करने लगी, तो इसलिए हम इसे कानी मछली कहते हैं। तो बच्चों, अगर हमसे पूछा जाए कि सबसे बड़ा पारिस्थितिक तंत्र कौन सा है, तो आप उदाहरण में लिख सकते हैं कि सबसे बड़ा पारिस्थितिक तंत्र है समुद्र, क्योंकि समुद्र अथाह होता है, विशाल होता है, इतना बड़ा होता है। उस समुद्र में बहुत सारे जीव जंतु रहते हैं, बहुत सारे जलीय पौधे रहते हैं, बहुत सारे अजैविक घटक भी वहाँ पर उपस्थित होते हैं। तो सबसे बड़ा पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है समुद्र। तो सबसे छोटा कौन सा हुआ? सबसे छोटा पारिस्थितिक तंत्र है कोशिका। कोशिका कोशिका के अंदर में भी बहुत सारे सूक्ष्म जीव जो है कुछ अजैविक कारक के साथ जीवन यापन करते हैं। तो कोशिका जो हुई ये सबसे छोटा पारिस्थितिक तंत्र हुई। एक और परिभाषा आपको परीक्षा में पूछी जा सकती है जो है पारिस्थितिकी। पारिस्थितिक तंत्र या पारितंत्र एक चीज़ है और पारिस्थितिकी ये अलग शब्द है। पारिस्थितिकी जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं इकोलॉजी। अब ये जो इकोलॉजी शब्द है ये दो शब्दों से मिलकर बना है, इको और लोगस। इको का अर्थ होता है घर और लोगोस का अर्थ होता है अध्ययन। आपने लॉजी वर्ड बहुत जगह देखा होगा, जैसे बायोलॉजी, जूलॉजी। तो लॉजी का मतलब या लोगोस से बना है ये शब्द, इसका अर्थ होता है अध्ययन करना है। तो अर्नेस्ट हैकल एक वैज्ञानिक थे, इन्होंने जो प्रकृति है इसको एक घर की व्यवस्था के रूप में माना था, एक घर माना था प्रकृति को। और इस प्रकृति में रहने वाले जितने भी पेड़ पौधे हैं, जीव जंतु है, इनका आपस में संबंध होता है, साथ ही इनका संबंध वातावरण के साथ होता है, ये भी उन्होंने बताया था। और जब हम पेड़ पौधे, जीव जंतु के संबंधों और इन जीवधारियों का वातावरण के साथ संबंधों का अध्ययन करते हैं, तब इसी को हम कहते हैं पारिस्थितिकी या इकोलॉजी। तो इसकी परिभाषा हम ऐसे कह सकते हैं कि जीवों के बीच अंतर्निर्भरता की पहचान और पर्यावरण के साथ उनके संबंधों के वैज्ञानिक अध्ययन को ही हम पारिस्थितिकी कहते हैं। तो जब पारिस्थितिकी का अध्ययन किया जाता है तब अब ये देखा जाता है कि जो जीव वहाँ पर रह रहे हैं वो किस प्रकार से रह रहे हैं, वे अपना जीवन यापन कैसे कर रहे हैं, उनका जीवन चक्र कैसा है, वे अपने आप को शत्रुओं से कैसे बचा रहे हैं, वो किस प्रकार से अपने आप को सुरक्षित रख रहे हैं, कैसे वे प्रजनन कर रहे हैं, इन सभी बातों का जब अध्ययन किया जाता है उसी को हम कहते हैं पारिस्थितिकी या इकोलॉजी। तो बच्चों, पारिस्थितिक तंत्र को और अच्छे से समझने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं और उस उदाहरण के द्वारा हम समझने का प्रयास करते हैं कि पारिस्थितिक तंत्र क्या है। तो बच्चों, पारिस्थितिक तंत्र पारितंत्र के दो मुख्य घटक है, अभी हमने पढ़ा है। एक होता है जैविक घटक और दूसरा है अजैविक घटक। जैविक घटक मतलब सजीव या जीवित घटक, जीवित कारक, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं बायोटिक, जैसे कि पेड़ पौधे, जीव जंतु, ये जैविक घटक हो गए। दूसरा है अजैविक घटक, एबायोटिक कंपोनेंट, या ऐसे घटक जो निर्जीव है, जो सजीव नहीं है, जैसे कि मिट्टी, पत्थर, कंकड़, हवा, ये अजैविक घटक है। अब आप देखेंगे कि ये जो जैविक घटक है, पोषण के आधार पर इनको और तीन भाग में विभाजित किया गया है। पहला है उत्पादक या प्रोड्यूसर्स, दूसरा है उपभोक्ता कंज्यूमर, तीसरा है अपघटक या डिकम्पोजर।
सबसे पहले हम बात करते हैं उत्पादक की। उत्पादक शब्द से ही आपको समझ में आ रहा है, उत्पादन करना मतलब जो अपने भोजन को स्वयं बना रहे हैं, जो भोजन का स्वयं निर्माण कर रहे हैं। कौन करता है भोजन का स्वयं निर्माण? बिल्कुल सही, पेड़ पौधे। पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान भोजन का निर्माण कर रहे हैं। तो क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि उनमें एक वर्णक पाया जाता है क्लोरोफिल, जिसकी सहायता से वे सूर्य के प्रकाश की सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं और भोजन का निर्माण करते हैं। तो उत्पादक में आप उदाहरण क्या लिख सकते हैं? हरे पेड़ पौधे। इसके अलावा और उदाहरण क्या लिख सकते हैं आप? शैवाल। शैवाल आपने देखी है, ये भी जो हरे रंग की शैवाल होती है इनमें भी क्लोरोफिल पाया जाता है और ये भी अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं, तो ये भी क्या हो गए? उत्पादक हो गए। अब उत्पादक के बाद आता है उपभोक्ता। उपभोक्ता कौन होंगे? जो उत्पादक पर निर्भर है। किस लिए? भोजन के लिए। उन्हें भोजन चाहिए तो वो उत्पादक से अपना भोजन प्राप्त करेंगे और वो कहलाएँगे उपभोक्ता। उपभोक्ता को पुनः चार भाग में विभाजित किया गया है। प्राथमिक उपभोक्ता प्राइमरी कंज्यूमर, द्वितीयक उपभोक्ता सेकेंडरी कंज्यूमर, तृतीयक उपभोक्ता टर्शरी कंज्यूमर और लास्ट में आता है चतुर्थ उपभोक्ता, जिसको हम टॉप कंज्यूमर्स कहते हैं। ये सर्वोच्च मांसाहारी जीव होते हैं। अब बात करते हैं कि प्राथमिक उपभोक्ता में कौन से जीव आएँगे। तो प्राथमिक उपभोक्ता में आएँगे शाकाहारी जीव। जितने भी हर्बिवोरस एनिमल्स हैं, शाकाहारी जीव है, ये प्राथमिक उपभोक्ता होंगे। क्यों? क्योंकि ये अपने पोषण के लिए, अपने भोजन के लिए पेड़ पौधों पर निर्भर है। ये अपना पोषण कहाँ से प्राप्त कर रहे हैं? पेड़ पौधों से प्राप्त कर रहे हैं, इसलिए ये हो जाएँगे प्राथमिक उपभोक्ता। अब द्वितीयक उपभोक्ता क्या करेंगे? अपने भोजन के लिए प्राथमिक उपभोक्ता पर निर्भर रहेंगे। तो जो जीव प्राथमिक उपभोक्ता से अपना पोषण प्राप्त कर रहा है वो क्या कहलाएँगे? द्वितीयक उपभोक्ता। अब ये द्वितीयक उपभोक्ता जो होंगे ये शाकाहारी जीव नहीं होंगे, ये मांसाहारी जीव होंगे। और इसमें कभी-कभी सर्वाहारी जीव भी आ जाते हैं, जैसे कि मनुष्य जो होते हैं ये भी द्वितीयक उपभोक्ता हो सकते हैं, क्योंकि ये पेड़ पौधों से भी अपना पोषण प्राप्त कर रहे हैं और जैसे बकरी को अगर खा रहे, गोट चिकन खाते, मटन खाते, तो उससे भी अपना पोषण प्राप्त कर रहे हैं, तो सर्वाहारी भी हो सकते हैं द्वितीयक उपभोक्ता। उसके बाद तृतीयक उपभोक्ता आते हैं। तृतीयक उपभोक्ता जो कि द्वितीयक उपभोक्ता पर अपने पोषण के लिए निर्भर है, तो ये हो जाएँगे तृतीयक उपभोक्ता जो कि उच्च, उच्च मांसाहारी जीव आ जाएँगे। उसके बाद खाद्य श्रृंखला में चतुर्थ उपभोक्ता भी हो सकते हैं जो कि हो, हो जाते हैं सर्वोच्च मांसाहारी, टॉप कंज्यूमर्स जो होते हैं, जो कि अपने पोषण के लिए तृतीयक उपभोक्ता पर निर्भर रहते हैं।
तो यहाँ पर आप एक खाद्य श्रृंखला का उदाहरण ले लेते हैं और इससे समझते हैं कि कैसे प्राथमिक और द्वितीय तृतीयक उपभोक्ता एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। यहाँ पर आप एक खाद्य श्रृंखला देख रहे हैं, जैसे उत्पादक यहाँ पर है घास। इन घास को खाने वाले जो जीव है, शाकाहारी कीट, टिड्डा यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ये है प्राथमिक उपभोक्ता। इस टिड्डे को खाने वाला जो जीव है वो है मेंढक। ये क्या हो जाएँगे? द्वितीयक उपभोक्ता। मेंढक को खा रहे सांप, ये है तृतीय उपभोक्ता। और सांप को खा रहे बाज, तो ये हो जाएँगे चतुर्थ उपभोक्ता। उसके बाद डिकम्पोज दिया है, अपघटक आ जाते हैं जो पंचम उपभोक्ता में आएँगे। अब हम बात करेंगे पारितंत्र में जो दूसरा मुख्य घटक है वो है अजैविक घटक, एबायोटिक कंपोनेंट, जिसको हम कहते हैं निर्जीव घटक। तो इसको तीन भाग में विभाजित किया गया है, अकार्बनिक, कार्बनिक और जलवायुवीय कारक। तो अकार्बनिक पदार्थ जो होते हैं, इनऑर्गेनिक कंपोनेंट्स जो होते हैं, जैसे कि मृदा है, आयरन है, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, के लवण हो सकते हैं, गैस हो सकती है, oxygen, nitrogen, carbon dioxide gas हो सकती है, ये सभी क्या है, अकार्बनिक पदार्थ हैं, ये निर्जीव घटक है। इन अकार्बनिक पदार्थों से ही कार्बनिक पदार्थों का निर्माण होता है। कार्बनिक पदार्थ जैसे कि कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन, फैट, लिपिड्स, वसा, ये सभी क्या है, कार्बनिक कंपोनेंट है, ये भी अजैविक घटक है। फिर तीसरा है जलवायु कारक, ठीक है, भौतिक कारक जैसे कि ताप, प्रकाश, सूर्य, वायु, ये सभी क्या हो जाएँगे, जलवायु कारक हो जाएँगे, अजैविक घटक हो जाएँगे। और इस प्रकार से जैविक घटक अजैविक घटकों पर निर्भर रहते हैं और अपना जीवन यापन करते हैं और वातावरण में अनुकूलित हो जाते हैं और एक पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करते हैं। बच्चों, जैविक घटक का जो मुख्य घटक है उत्पादक, उपभोक्ता, और हम बात कर रहे थे अपघटक की। अपघटक ये बहुत मुख्य घटक है जैविक घटक का, और अपघटक जिसको हम कहते हैं डिकम्पोजर्स। अपघटक के साथ साथ एक और होता है अपमार्जक, और अपमार्जक और अपघटक ये परीक्षा में पूछे जाते हैं आपको। अपघटक की क्या भूमिका होती है, अगर अपघटक वातावरण में नहीं रहेंगे तो क्या होगा, ऐसे कुछ प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो आपको इसको बहुत अच्छे से याद करना है। तो अपघटक बच्चों ऐसे जीव होते हैं जो अपशिष्ट पदार्थों से या मृत जीवों के शरीर से अपना पोषण प्राप्त कर रहे हैं। अपघटक के उदाहरण जैसे कि जीवाणु है, कवक है, ये अपघटन अपघटित करने का काम करते हैं मृत शरीर को। साथ ही होता है अपमार्जक, अपमार्जक जिसको हम कहते हैं स्कैवेंजर।
ये भी सफाई का काम करते हैं, मतलब मृत शरीर से ही अपना पोषण प्राप्त करते हैं, वातावरण को शुद्ध करने का काम करते हैं। लेकिन अपमार्जक और अपघटक में अंतर होता है। अब ये अंतर क्या है? तो अपमार्जक जैसे कि उदाहरण कौवा है, तिलचट्टा है, ये भी मृत शरीर से पोषण प्राप्त कर रहे हैं, लेकिन ये डायरेक्ट कर रहे हैं। जैसे ही उनको डेड बॉडीज दिखती है या मृत शरीर दिखता है तो ये क्या करते हैं, अपमार्जक ये वहां से अपना पोषण प्राप्त करना चालू कर देते हैं, डायरेक्ट उसको खाते हैं। लेकिन अपघटक क्या करते हैं? अपघटक जो होते हैं, सबसे पहले जो मृत शरीर है उसमें जो जटिल कार्बनिक पदार्थ है उसको पहले सरल कार्बनिक पदार्थ में तोड़ते हैं, और जब वो सरल कार्बनिक पदार्थ में तोड़ते हैं उसके बाद वे पोषण प्राप्त करते हैं, उसके बाद उसको खाते हैं, डायरेक्ट नहीं खाते हैं। अपमार्जक क्या कर रहे हैं? डायरेक्ट खा रहे हैं। अपघटक डायरेक्ट नहीं खाएंगे, पहले कॉम्प्लेक्स को सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे और उसके बाद वे खाएंगे। तो ये मुख्य डिफरेंस होता है, मेन अंतर होता है अपमार्जक और अपघटक में। और अपघटक की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है हमारे वातावरण को शुद्ध रखने में, क्योंकि ये शुद्धिकरण का काम करते हैं। और अगर अपघटक या अपमार्जक नहीं रहेंगे तो मृत शरीर वहाँ पर सड़ने लगेगा और उससे बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती है, बहुत सारे सूक्ष्म जीव पैदा हो सकते हैं, विभिन्न प्रकार की बीमारियों को ये न्योता दे सकते हैं। इसलिए अपघटक की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है वातावरण को शुद्ध करने के लिए। आइए बच्चों, हम पारिस्थितिक तंत्र में जैविक और अजैविक घटक के बीच में किस प्रकार का अंतर संबंध होता है, इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। धान का खेत आपने सबने देखा है, और धान का खेत जो है ये एक पारिस्थितिक तंत्र है। अब आपको ये देखना है कि धान के खेत में क्या जैविक और अजैविक दोनों कारक उपस्थित हैं। तो देखिए बच्चों, धान के खेत में आपको पौधे, धान के पौधे दिख रहे हैं। धान के पौधे हैं मतलब ये क्या हुए? उत्पादक हुए। उत्पादक जो अपना भोजन स्वयं बना रहे हैं, क्योंकि पौधे में क्लोरोफिल पाया जाता है और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा पौधे अपना भोजन बनाते हैं। सूर्य के प्रकाश की सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं और भोजन बनाते हैं। अब ये पौधे हुए उत्पादक। अब इस धान के पौधों पर शायद बहुत सारे जीव ऐसे होंगे जो निर्भर होंगे। धान के पौधों पर कुछ कीट आपको दिखेंगे, जब धान के खेत में आप जाएंगे देखेंगे तो धान के पौधों पर आपको बहुत सारे कीड़े दिखेंगे जो शायद धान को खाकर अपना पोषण प्राप्त कर रहे हैं। धान के पौधे जो कि पानी में है, वह मृदा है, मिट्टी में भी आपको बहुत सारे जीव दिखाई देंगे। ऐसे ही पानी में भी आपको बहुत सारे जीव दिखाई देंगे जो पोषण के लिए वहाँ पर उपस्थित हैं।
इसके अलावा बच्चों, कुछ जीव ऐसे होंगे जो शायद वहाँ पर आते हैं और जाते हैं, पोषण के लिए वहाँ पर आएँगे, पोषण प्राप्त करेंगे, चले जाएँगे, फिर आएँगे, फिर जाएँगे, ऐसे बहुत सारे जीव रहेंगे। तो जैविक घटक भी हमको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं और अजैविक घटक जैसे कि मिट्टी है, पानी है, ये भी हमको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो पारिस्थितिक तंत्र का ये बहुत अच्छा उदाहरण है धान का खेत। अब इसमें से आपको जैविक और अजैविक घटक कौन-कौन से ये समझ में आ गया है। तो इस धान के खेत में आप अगर मान लिया जाए इसका एक खाद्य जाल बनाया जाए तो कुछ इस प्रकार से होगा। यहाँ पर आपको खाद्य जाल दिख रहा है, मतलब धान के खेत को खाने वाले जो जीव है, ये चूहा भी हो सकता है, गिलहरी भी हो सकती है, कुछ शाकाहारी कीट भी हो सकते हैं जो धान के खेत को आ, से पोषण प्राप्त कर रहे हैं। और इसके बाद इन पर निर्भर करने वाले उपभोक्ता भी होंगे, जो इस शाकाहारी जीव को खाने वाले उपभोक्ता होंगे। उपभोक्ता में भी प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता हो सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या हो रहा है, एक खाद्य जाल नजर आ रहा है। और खाद्य जाल में अगर मैं कहूँ कि आपको इनमें से खाद्य श्रृंखला छांट कर निकालना है, तो इस खाद्य जाल को देखकर आपको कुछ खाद्य श्रृंखलाएं भी निकालना है, ठीक है। तो कुछ पाँच छः खाद्य श्रृंखला जितने आप इसमें से छांट कर निकाल सकते हैं, आप इसको अलग से लिखिए। अब इस खाद्य श्रृंखला का जब विस्तृत अध्ययन किया गया, मतलब 1000 मीटर स्क्वायर एरिया को लिया गया और उसमें खाद्य श्रृंखला को विस्तृत अध्ययन किया गया जीवों की संख्या के आधार पर, तो कुछ इस प्रकार से रिजल्ट सामने आया, जिसमें ये देखा गया है कि एक लाख धान के पौधे पर एक हजार चूहे निर्भर हैं। तो एक लाख धान के पौधे क्या हो गए, ये तो उत्पादक हुए। इस उत्पादक से जो पोषण प्राप्त कर रहे चूहे, कितने चूहे प्राप्त कर रहे, एक हजार चूहे। एक हजार चूहे को खाने वाले जो है पचास सांप हैं और इन सांप को खाने के लिए पांच बाज उपस्थित हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या बनी, एक खाद्य श्रृंखला बनी। अब इस खाद्य श्रृंखला को देखकर आपको कुछ, कुछ प्रश्नों के उत्तर देने हैं। जैसे इस खाद्य श्रृंखला को देखकर आप बताइए कि यहाँ पर कौन-कौन से जीव जो है वो उपभोक्ता है, ठीक है। तो उत्पादक तो हमको पता चल गया धान के पौधे हैं, अब आपको बताना है कि उपभोक्ता कौन-कौन से जीव हैं। इसके अलावा अब आपको ये बताना है कि एक चूहा कितने धान के पौधे पर निर्भर है। जैसे हमने बताया कि एक लाख धान के पौधे पर एक हजार चूहे निर्भर है। आप कैलकुलेशन करके निकालिए कि एक चूहा कितने धान के पौधे पर निर्भर होगा।
तो आपका आंसर आएगा एक चूहा सौ धान के पौधे पर निर्भर रहेगा। अब आपको ऐसे ही बताना है कि एक बाज जो है ये कितने सांपों पर निर्भर है। तो जब एक बाज को आप निकालेंगे तो क्योंकि 50 सांप है टोटल संख्या, तो कितने बाज, एक बाज कितने सांपों पर निर्भर होंगे? 10। ठीक है, अब आपको ये बताना है इस खाद्य श्रृंखला को देखकर मान लिया जाए कि इस खाद्य श्रृंखला में चूहे पूरी तरीके से समाप्त हो जाए। ठीक है, इस खाद्य श्रृंखला को देखकर बताना है कि चूहे समाप्त हो जाए तो इसका प्रभाव धान के पौधे पर कैसा पड़ेगा या चूहे के बाद जो सांप और बाज है उस पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो आप समझ सकते हैं कि किसी भी खाद्य श्रृंखला में अगर एक जीव की संख्या खत्म हो जाए तो इसका प्रभाव उस पर निर्भर करने वाले दूसरे जीव पर पड़ेगा। कहीं ना कहीं सांप पर इसका प्रभाव जरूर पड़ेगा, क्योंकि सांप किस पर निर्भर है? भोजन के लिए चूहे पर, और चूहों की संख्या खत्म हो जाएगी तो सांप को भोजन नहीं मिलेगा और शायद सांप की संख्या भी कम हो सकती है, और सांप की संख्या कम हो जाएगी तो बाज को भी भोजन नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार से खाद्य श्रृंखला में इसका बहुत अधिक प्रभाव दिखाई देगा और धान के पौधों की संख्या बढ़ेगी। हाँ, और अगर मैं खाद्य जाल में बोलूँगी कि खाद्य जाल में क्या प्रभाव पड़ेगा, तो जो धान के पौधों को चूहे खा रहे हैं, लेकिन चूहे समाप्त हो गए तो दूसरे जो जीव है वो धान के पौधों को खाएंगे और उस जीवों को खाने वाले दूसरे जीवों को पोषण प्राप्त होगा, लेकिन ये वाली खाद्य श्रृंखला गड़बड़ा जाएगी। तो इस प्रकार से बच्चों खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में हम देखते हैं कि कुछ जीव ऐसे होते हैं जो पूर्ण रूप से पौधों पर निर्भर होते हैं और कुछ जीव ऐसे होते हैं जो पौधों के अलावा दूसरे जीवों से अपना पोषण प्राप्त करते हैं। इस प्रकार से हम देखते हैं कि पोषण का अलग-अलग स्तर प्राप्त हो जाता है। तो अगले टॉपिक में हम पढ़ेंगे पारिस्थितिक तंत्र और पोषण के स्तर।